नमस्कार दोस्तों, आज आपके लिए लेकर आए हैं class seven science question paper. देखिए, पहला क्वेश्चन है हमारा, परिवर्तन में नए पदार्थ का निर्माण होता है। तो रासायनिक परिवर्तन में नए पदार्थ का निर्माण होता है, तो यहाँ पे रासायनिक भराएगा। क्षार स्वाद में जो है कड़वा होता है, यहाँ पे कड़वा भराएगा। नर तथा मादा युग्मकों का मिलना जो है संयुग्म कहलाता है। डॉक्टर हृदय धड़कन को मापने के लिए जो है स्टेथोस्कोप नामक यंत्र का उपयोग करते हैं। श्वेत प्रकाश जो है सात रंगों का मिश्रण है, यहाँ पे सात भरा जाएगा। दूसरा नंबर क्वेश्चन है कॉलम क से कॉलम ख में जो मिलाना है विद्युत सेल। विद्युत सेल को हम मिला देंगे, ये देखिए आपका विद्युत सेल है, ठीक है। उसके बाद है बल्ब, सॉरी विद्युत सेल आपका यहाँ पर है, देखिए ये है आपका विद्युत सेल, ये आपका है विद्युत सेल, ठीक है। हम इसको विद्युत सेल में मिला दिए। दूसरा है बल्ब, इसको हम बल्ब में मिला देंगे, ठीक है। स्विच ऑन की स्थिति, स्विच ऑन की स्थिति जो है आपका यहाँ पर है ख नंबर में, तीसरा के ख हो जाएगा। और स्विच ऑफ की स्थिति जो है, स्विच ऑफ की स्थिति आपका ये है। उसके बाद है बैटरी, बैटरी आपका यहाँ पे क नंबर में है, इसको मिला देना है, सिर्फ आपको मिलान कर देना था, ठीक है। तो इस तरह से आपका हो गया। आप देखिए सही कथन के सामने सही और गलत के सामने गलत का निशान लगाना है। अम्लीय वर्षा के कारण ताजमहल की सुंदरता नष्ट होती जा रही है, अम्लीय वर्षा के कारण, ठीक है। तो ये आपका सही है, नष्ट होते जा रहा है। फल एक परिपक्व अंडाशय है, ये भी आपका सही है। सभी प्रकार की मिट्टी में जल धारण को क्षमता समान होती है, ये आपका गलत है। हम अलग अलग ऋतु में अलग प्रकार के कपड़े पहनते हैं, सही है। पत्तियों से भोजन का संवहन पौधे के विभिन्न अंगों तक फोलियम नामक ऊतक से किया जाता है, तो ये भी आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्दियों में एक मोटे कपड़े की अपेक्षा उसी मोटाई के कई परतों वाला वस्त्र अधिक गर्मी प्रदान करता है। कोकून को एक सही समय पर उबालना क्यों जरूरी है? डॉक्टर ई थर्मामीटर एवं प्रयोगशाला थर्मामीटर के कार्य एवं बनावट को बताएं। तो देखिए चार नंबर क्वेश्चन था हमारा, सर्दियों के सर्दियों में जो है मोटे कपड़े की अपेक्षा हम लोग उसी मोटाई के के जो है परतों वाला पहनते हैं सूती में, गर्मी में। तो देखिए वायु ऊष्मारोधी है जिसके होकर ऊष्मा का संचरण नहीं हो सकती है। सर्दियों में कई परतों वाला वस्त्र ओढ़ने से एक उनके बीच के परत होने के कारण शरीर की गर्मी बाहर नहीं जा पाती है, ठीक है। पांचवा आपका क्वेश्चन है, कोकुन को एक सही समय पर उबालना क्यों जरूरी है? कोकुन को सही समय पर पानी में उबालना जरूरी है ताकि उससे रेशम के रेशे अलग हो जाए। यदि सही समय का चुनाव नहीं कर पाते हैं तो व्यक्ति कीट में परिवर्तन हो जाता है और रेशे प्राप्त नहीं हो पाती है। डॉक्टरी थर्मामीटर देखिए, मानव शरीर का तापमान डॉक्टरी थर्मामीटर द्वारा मापा जाता है। थर्मामीटर जो है डॉक्टरी छः से सात सेंटीमीटर लंबी बारीक तथा समान।
सामान्य व्यक्ति की कांच की नली होती है जिसके एक सिरे पर बल्ब जिसमें पारा भरा रहता है। गर्म होने पर यह पारा ऊपर की ओर बढ़ता है और चमकता है। कांच नीला की सेल्सियस डिग्री पर फ़ारेनहाइट स्केल बना रहता है। निम्न बिंदु 35 डिग्री सेल्सियस और उच्च बिंदु जो है बयालीस डिग्री सेल्सियस या चौरानवे डिग्री फ़ारेनहाइट से एक सौ आठ डिग्री फ़ारेनहाइट चिन्ह रहता है इस पर, ठीक है। इनके मापन, मानव का ताप जो है हम मापते हैं, बुखार मापते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अगर चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। आप हमारे चैनल पर जो है ऑल सब्जेक्ट का जो है model paper, question bank, VVI question जो है देख सकते हैं, पेपर देख सकते हैं ओरिजिनल। तो दोस्तों अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें।